नमस्कार दोस्तों, ये एक स्पेशल वीडियो है, एक स्पेशल इंस्ट्रूमेंट के लिए मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। दोस्तों, सोना चांदी हमारे जीवन में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। आ, मैंने कुछ महीनों पहले, तकरीबन आई थिंक दो साल प्लस हो गए, मैंने एक छोटा सा वीडियो रिकॉर्ड किया था जहां मैंने कहा था कि सोना जो है वो एक अपने आप में मल्टीपल रोल प्ले करता है। सोना एक एस्थेटिक वैल्यू है बिकॉज हम उससे ज्वेलरी बनाते हैं। सोना एक करेंसी है। आ, सोना एक सोशल सिक्योरिटी मेजर है इंडिया में कि अगर कुछ भी नहीं हो और आपके पास सोना है तो आपको पता है कि लाइफ में कोई भी कंटिजेंसी है आप उसको संभाल सकते हैं। चांदी जो है, ऑल्दो सोना चांदी दोनों एक साथ ही वर्ड यूज होता है, चांदी भी एक तरह का प्रेशियस मेटल है, लेकिन साथ में चांदी के इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस भी है, जैसे कॉपर, एल्यूमिनियम, ये सबको इंडस्ट्री के लिए यूज किया जाता है। चांदी को अपार्ट फ्रॉम एस्थेटिक वैल्यू, जो ऑर्नामेंट्स बनाने के लिए होता है या जो थालियां होती है ना, चांदी की थालियां, ग्लास वगैरह बनाने के लिए होती है, उसके अलावा चांदी जो है वो इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए भी यूज होता है। मैंने जब सोना करीबन अठारह सौ डॉलर था तो मैंने कहा था कि सोना जो है यहाँ से तेज लग रहा है। क्यों लग रहा है? बिकॉज सोने की एक कैरेक्टर है कि जब ये चलता है ना तो एक अच्छा सस्टेनेबल लॉन्ग टर्म रैली देता है, राइट। और इंडिया में जो सोना लिस्टेड होता है, क्योंकि इसमें रुपी भी इन्वॉल्व है, तो सोने का एडवांटेज क्या होता है कि डॉलर टर्म्स में अगर सोना तेज हो रहा है और यहाँ पर रुपी भी अगर वीक हो रहा है तो दोनों का एडवांटेज मिलता है। और लॉन्ग टर्म के अंदर में जो रुपी जो है वो तकरीबन तीन से साढ़े तीन परसेंट लॉन्ग टर्म कमजोर होता है एवरेज सी ए जी आर। तो जब आप इंडियन टर्म्स में सोना में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको दो एडवांटेज है। ग्लोबल मार्केट्स में सोना की जो तेजी है उसमें आप पार्टिसिपेट करते हैं, साथ में रुपी का जो वीकनेस है जो कि तकरीबन होता ही है उसमें भी आप पार्टिसिपेट करते हैं। चांदी में भी मोटा मोटी वही लॉजिक होल्ड करता है, लेकिन एक डिफरेंस ये है कि क्योंकि वो इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट है, कई बार ऐसा होता है कि इंडस्ट्रियल अगर स्लो डाउन हो जाए तो चांदी के अंदर में तेजी नहीं आती है और सोना में तेजी आती रहती है। तो ये डिफरेंस आप समझ पा रहे हैं, राइट। मैंने दो तीन साल पहले चांदी वीडियो में कहा था कि सोना तो लेना ही चाहिए और उसको लेने का बेस्ट तरीका क्या पता है, एसआईपी करो, क्योंकि एक ही भाव में भर भर के सोना चांदी लेना समझदारी नहीं है। बिकॉज कमोडिटीज क्या होता है, कई बार पाँच छह परसेंट खिसक भी जाते हैं, तो उस समय आपका मन धकधकाएगा, हाय राम ये क्या हो गया। तो बेस्ट तरीका क्या है सोना में पार्टिसिपेट करने का या चांदी में पार्टिसिपेट करने का, वो है एसआईपी करते रहो। और यही मैं कर रहा हूँ पिछले कई सालों से, मैं रेगुलर बेसिस पे एसआईपी कर रहा हूँ, जिसका फायदा मेरे को अब मिल रहा है। आपको आने वाले तीन साल, चार साल, पांच साल का अगर फायदा सोचना है ना, तो फिर आपको एसआईपी मोड पे ही रहना पड़ेगा इसमें। लेकिन आज के वीडियो में मैं सोना की बात नहीं करूंगा, आज के वीडियो में मैं चांदी की बात करूंगा, बिकॉज सिल्वर एक बहुत अच्छे लेवल पे है और मुझे लगता है कि यहां से अगर बड़ा पैसा कमाई हो सकती है तो आप सबको कमाना चाहिए। बाय द वे एक डिस्क्लेमर देता हूं कि मेरा एसआईपी गोल्ड और सिल्वर में चल रहा है और मैं आपको बताऊंगा कि मैं इसमें एसआईपी कैसे कर रहा हूं। तो स्क्रीन शेयरिंग करते हैं और डिस्कशन करते हैं डिटेल में कि आप क्या कर सकते हैं।
तो सबसे पहले ये चांदी का चार्ट देखिए, ये है वीकली चार्ट चांदी का। चांदी जो डॉलर टर्म्स में बाहर यूएस मार्केट में ट्रेड हो रहा है। अब देखिए चांदी के अंदर में एक तेजी का स्ट्रक्चर बन गया है। तेजी का स्ट्रक्चर मतलब एक सिंपल सा अगर लाइन ड्रॉ करें तो वीकली चार्ट के अंदर में यहाँ पर कितनी बार ये वीक हाई को इसने यहाँ पर टच करके नीचे गया, आज इस वीक इसने ब्रेकआउट दे दिया है। तो यहाँ से मुझे लगता है चांदी के अंदर में एक अच्छी रैली मिलनी चाहिए। इमीडिएटली यहाँ पर एक यहाँ पर रेजिस्टेंस आपको दिखेगा, हल्का सा ये जो लेवल है इसके आसपास आपको रेजिस्टेंस दिखेगा अट्ठाईस डॉलर के आसपास, बट मुझे लगता है इस रेजिस्टेंस को भी चांदी तोड़ देगा बिकॉज मोमेंटम इसके अंदर में अच्छा खासा है। यही अगर मैं आपको गोल्ड का चार्ट दिखाऊं ना तो आप देखिएगा क्या जबरदस्त गोल्ड के अंदर में तेजी बनी हुई है। और ये मैं तेजी यहाँ अठारह सौ डॉलर जब था ना गोल्ड, तब से मैं बोल रहा हूँ कि ये तेजी है और ये रहेगी, थोड़े टाइम तक रहेगी, बिकॉज दुनिया इस तरह से प्रोग्रेस कर रही है कि डॉलर के ऊपर में कॉन्फिडेंस धीरे धीरे वीक ही हो रहा है। ऐसा नहीं है कि डॉलर पे बहुत भर घनघोर कॉन्फिडेंस है। तो मुझे लगता है ये जो करेंसीज हैं, गोल्ड, सिल्वर, बिटकॉइन, ये सारे करेंसीज, बिटकॉइन की मुझे ज़्यादा आइडिया नहीं है, बट अगर मुझे तेजी खेलनी है तो क्यों ना सोना चांदी में खेलूँ, बिटकॉइन में नहीं खेलूँ। तो आप देखिए सोने में कितनी अच्छी तेजी हुई, तो मुझे लगता है चांदी में भी तेजी होनी चाहिए। अब इस ते, तेजी में पार्टिसिपेट कैसे करें, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए दो तरीका है पार्टिसिपेट करने का। एक है कि एमसीएक्स के अंदर में कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स है जो लिस्टेड है। यहाँ पर अगर मैं प्रोडक्ट्स में जाऊँ एमसीएक्स में तो आपको दिखेगा चांदी, यहाँ पर चांदी है, चांदी मिनी है, चांदी माइक्रो है। चांदी जो कॉन्ट्रैक्ट है इसका मैं आपको डिटेल बताता हूँ। इसको एक बार पीडीएफ को डाउनलोड कर लेते हैं। यहाँ से ये वाला कॉन्ट्रैक्ट को डाउनलोड करते हैं, दिसंबर 24 से जो कॉन्ट्रैक्ट है। सारी बातें एकदम डिटेल में समझेंगे ताकि आपको 100% क्लैरिटी हो जाए कि आप एग्जैक्टली कौन सा इंस्ट्रूमेंट को यूज करें इस पूरे वर्किंग के लिए। तो चांदी का जो मेन कॉन्ट्रैक्ट है वो 30 केजी का कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। और चांदी का जो प्राइस है वो करीबन सतहत्तर हजार का प्राइस है, राइट। सो सतहत्तर हजार मल्टीप्लाइड बाय तीस अगर मैं करूं तो तेईस लाख का कॉन्ट्रैक्ट होता है। इस तेईस लाख के कॉन्ट्रैक्ट में मोटा मोटी पोजीशन लेने के लिए आपको पंद्रह एक परसेंट, पंद्रह से एक परसेंट का मार्जिन लगता है। आई थिंक अभी लेटेस्ट क्या है मेरे को याद नहीं आ रहा, बट हाँ आई थिंक पंद्रह एक परसेंट का मार्जिन इसमें लगता था। चांदी अगर मैं दूसरा चांदी देखूं तो चांदी मिनी है, ये तकरीबन पाँच किलो का कॉन्ट्रैक्ट है, तो इसका मतलब सतहत्तर हजार इंटू पाँच मतलब साढ़े तीन पौने चार लाख हो गया। और चांदी माइक्रो जो है ये जो है ये एक केजी का कॉन्ट्रैक्ट है। एक केजी का मतलब हो गया सतहत्तर हजार का वैल्यू, ठीक है। एक केजी का मतलब हो गया सतहत्तर हजार का वैल्यू, बरोबर है ना। कौन कौन से कॉन्ट्रैक्ट अभी ट्रेड हो रहे हैं, लिस्ट हो रहे हैं, इसको भी देख लेते हैं। तो मार्केट डेटा में चलते हैं, यहाँ पर वॉच लिस्ट में चलते हैं और वॉच लिस्ट के अंदर में यहाँ पर अपने सिलेक्ट करते हैं चांदी को। तो देखते हैं, कई बार ये स्लो हो जाता है, कोई बात नहीं। तो यहाँ पर अपने इंस्ट्रूमेंट्स में फ्यूचर कॉम ही है वैसे तो सारे, यहाँ पर चांदी को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो चांदी का जो ऑल कॉन्ट्रैक्ट्स है अगर आपको हाई वैल्यू का एक्सपोजर लेना है तो सतहत्तर हज़ार मई कॉन्ट्रैक्ट है, जुलाई है एटी थाउजेंड और सितंबर है एटी थाउजेंड, ठीक है। अगर मैं थोड़ा लोअर वैल्यू में जाता हूँ, in fact let's go to silver micro, देखो इससे क्या ना आप अपने पोजीशन को और बेटर तरीके से आ, कर पाएंगे। तो माइक्रो में चलते हैं। माइक्रो में अभी जो अप्रैल कॉन्ट्रैक्ट है, आज तीन अप्रैल है, अप्रैल कॉन्ट्रैक्ट है, उसका दाम है सत, करीबन सतहत्तर हजार रुपया आप, आप मान लीजिए। बिडनास यहाँ पर दिख नहीं रहा, बट तकरीबन सतहत्तर हजार का आप क्लोज लास्ट ट्रेडिंग प्राइस देख लीजिए सतहत्तर हजार नौ सौ है, फिर seventy nine thousand eighty thousand है। तो एक तरीका तो यह है कि अगर आप डेरिवेटिव्स में पोजीशन लेने से घबराते नहीं है तो इसके अंदर भी आप एस आई पी चालू कर दीजिए। मे बी एवरी वीक एक ले लीजिए। कुछ लोग डेयरिंग हो गए वो हर दिन ले लेंगे, कुछ लोग थोड़े कम रिस्क लेने वाले होंगे तो प्रॉब्ली हर हफ्ता लेंगे, हर महीना लेंगे। उससे फायदा क्या होगा कि आप धीरे धीरे अपना पोजीशन बिल्ड कर रहे हैं और इसमें कैपिटल रिक्वायरमेंट कम होती है क्योंकि आप मार्जिन ही पे करते हैं, पूरा पैसा आपको नहीं देना पड़ता है। लेकिन इसमें एक रिस्क है कि आपको मार्क टू मार्केट लॉस के लिए पैसा साइड रखना पड़ता है, करेक्ट। तो ये एक तरीका है, आप चांदी में इंडिया में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ऑब्वियसली फिजिकल तो ले ही सकते हैं, बट मेरी मेरी राय है कि फिजिकल मत लीजिए, बिकॉज कहाँ चांदी लेके आप घर पे रखेंगे, उतना रिस्क अपने को नहीं लेना चाहिए। दूसरा तरीका है चांदी में काम करने का, वो है म्यूचुअल फंड्स के थ्रू। तो अगेन म्यूचुअल फंड्स देखते हैं, <clears throat> क्लासेस में जाते हैं और यहाँ पर अदर्स में जाएंगे ना तो आपको दिखेगा चांदी ईटीएफ। आप देखिए चांदी ने पिछले तीन महीने के अंदर में दस परसेंट रिटर्न दिया है, वेरास सोने ने तैंतीस परसेंट रिटर्न दिया है। हाँ, पिछले एक साल का मैं देखूं तो सोना ने चौदह परसेंट रिटर्न दिया है, चांदी ने छह परसेंट रिटर्न दिया है। दो साल में चौदह परसेंट रिटर्न गोल्ड ने दिया है, चांदी ने five point six percent. In fact पांच साल का मैं देखूं, उस समय चांदी का ईटीएफ नहीं था, तकरीबन सोलह परसेंट रिटर्न सीएजीआर गोल्ड ने दिया है, सोलह परसेंट रिटर्न रिटर्न गोल्ड ने दिया है। यही अगर मैं लार्ज का फंड्स की बात करूं, लास्ट पांच साल में पंद्रह परसेंट रिटर्न। इसका मतलब गोल्ड ने इन इंडियन टर्म्स निफ्टी से ज्यादा रिटर्न दिया है। ये फैक्ट आप सबको पता होना चाहिए। चांदी obviously has been a laggard, चांदी ने उतना परफॉर्मेंस नहीं दिया है। कुछ हद तक इसमें बेस मेटल्स का भी बहुत बड़ा रोल है, कॉपर का और वगैरह, बिकॉज चांदी का price is also dependent upon कि कॉपर कैसे बढ़ रहा है। कॉपर वगैरह पे अभी भी इंडिया में उतने एक्टिव ETFs नहीं है, राइट। तो एक तरीका है कि आप चांदी के ईटीएफ के अंदर में एसआईपी चालू कर दीजिए। चांदी के ईटीएफ में अगर मैं जाऊं तो यहाँ पर सबसे ज्यादा एयूएम होल्ड करता है कौन? आईसीआईसीआई प्रू silver ईटीएफ है, निप्पॉन है। अब आईसीआईसीआई प्रू silver ईटीएफ के अंदर में चलते हैं और यहाँ मैं अगर इन्फो में जाऊं तो मुझे दिख रहा है कि ये point four percent expense ratio charge करता है। पॉइंट फोर परसेंट मतलब आपका हर साल पॉइंट फोर परसेंट डिडक्ट होगा क्योंकि ये होल्ड करते हैं चांदी आपके बिहाफ में। और मैं निप्पॉन के अंदर में जाऊं तो यहाँ पर आपको दिख रहा है ये पॉइंट फाइव वन, तो ऑब्वियसली अपने को निप्पॉन में नहीं करना चाहिए क्योंकि अपने ज्यादा पैसा क्यों दे जब इनको खाली चांदी होल्ड ही करनी है तो कम से कम। तो आईसीआईसीआई प्रू silver ईटीएफ जो है इसके अंदर में, बाकी मैं इसलिए नहीं करना चाह रहा हूँ बिकॉज बाकी में प्रॉब्लम है कि इतने ज़्यादा एयूएम नहीं है, और जब कम एयूएम होता है ना तो मुझे उतना कंफर्ट नहीं मिलता है। तो थोड़ा रीजनेबल एयूएम वाला म्यूचुअल फंड में हमको पैसा डालना चाहिए। तो ईटीएफ आप देख सकते हैं, या एमसीएक्स के अंदर में अगर आपको ट्रेड करना है तो एमसीएक्स में भी आप पोजीशन बिल्ड कर सकते हैं। मेरी मानिए लॉन्ग टर्म के अंदर में बहुत ज़्यादा आपको रिटर्न में डिफरेंस नहीं नजर आएगा, बिकॉज मोटा मोटी कोरिलेशनशिप जो है इन इंस्ट्रूमेंट्स का मेन चांदी के साथ में हाई ही होता है। खाली यहाँ पर क्योंकि आपका कैपिटल डिप्लॉयमेंट कम है तो यहाँ आपका आरओई बेटर होगा। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि मैं क्या कर रहा हूँ। मैं पिछले तीन से चार साल से कांस्टेंट बेसिस पे सोना और चांदी में एसआईपी करता जा रहा हूँ। और एसआईपी में क्या करता हूँ, चांदी जो है मैं माइक्रो लेता हूँ और उसको रोल करता जा रहा हूँ। सोना जो है मैं पेटल लेता हूँ। चांदी माइक्रो में एक लेता हूँ, सोना पेटल जो है मैं पाँच लॉट लेता हूँ। ठीक है, इससे क्या होता है कि एक रीजनेबल वैल्यू का एक्सपोजर मेरे ओवरऑल पोर्टफोलियो में आ रहा है और over a long period of time, क्योंकि मुझे पता है घर में बच्चे हैं, एनीवे सोना रिक्वायरमेंट है, हमारे को बाद में कंजम्पशन के लिए चाहिए होगी, तो ये मेरे लिए एक सेफ्टी नेट भी हो गया, एक मेरा फ्यूचर कंजम्पशन जो है उसका एक सपोर्ट भी हो गया, राइट। तो ये तो हुआ मेरा स्ट्रैटेजी, मैं आपके साथ डिस्क्लोज कर दिया मैं जो कर रहा हूँ। लेकिन आ, मैं आपको ये कहूँगा कि कभी भी लेट नहीं हुआ है। हर भाव के अंदर में एसआईपी करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज एसआईपी का एडवांटेज यही है कि अगर क्रैश कर भी गया तो कोई बात नहीं है, हम तो नीचे के लेवल पे और ले ही रहे हैं, कांस्टेंट ले रहे हैं। इनफैक्ट कई लोग वैल्यू एसआईपी करते हैं, जिस दिन गिरता है उस दिन क्वांटिटी बढ़ा लेते हैं, जिस दिन बढ़ता है उस दिन क्वांटिटी कम कर लेते हैं, बट वो आपके पे डिपेंड करता है कि आप किस चीज़ में कंफर्टेबल है। I hope this was useful video, और अगर आपको पसंद आया हो तो please do share this video with your friends and family, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। One million is my target for this year. Thank you, bye, take care, जय हिंद।